नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Excel में किसी भी आइटम के रेट के परसेंटेज को कैसे आप इंक्रीज करोगे और डिक्रीज करोगे, इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक टेबल को यहाँ पे डिजाइन किया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है प्रोडक्ट नेम, इसके बाद उस प्रोडक्ट का प्राइस। यहाँ पे देखिए मैंने इंक्रीज 15%, मतलब कि जो बेसिक प्राइस है इसके ऊपर मैं 15% इंक्रीज करके आपको दिखाऊंगा, और डिक्रीज 15% मतलब कि 15% डिक्रीज करके दिखाऊंगा बेसिक प्राइस से। तो चलिए फॉर्मूला को स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे आपको दो प्रोसेस यूज़ करके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँगा इंक्रीज को। इसके लिए आपको यहाँ पे सिंपल सा एक फॉर्मूला लिखना है, इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको यहाँ पे बेसिक प्राइस जो है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है और आपको देना है मल्टीपल साइन। और यहाँ पे आपको टोटल जो प्राइस है, मतलब बेसिक प्राइस क्या है 100%, उसके साथ आपको 15% इंक्रीज करना है। तो यहाँ पे आपको लिखना होगा 115%। लिखने के बाद जस्ट सिंपली एक बार एंटर कर देना है। एंटर करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो बेसिक जो प्राइस था उसका 15% यहाँ पे देखिए इंक्रीज हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। ऑटो फिल करने के साथ ही ये देखिए बाकियों का कैलकुलेशन भी यहाँ पे हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको दूसरा और एक प्रोसेस दिखाऊंगा जिससे कि आप इंक्रीज और डिक्रीज को कैलकुलेट कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले मैं इन डेटा को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ से डिलीट कर दूंगा। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट एक बार डिलीट प्रेस करना है तो ये डेटा डिलीट हो जाएंगे। फर्स्ट सेल में क्लिक करके अब मैं यहाँ पे फॉर्मूला स्टार्ट करूंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको यहाँ पे प्राइस के सेल को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे प्लस देना होगा। आप यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हो इसलिए आपको यहाँ पे प्लस साइन देना है। प्लस साइन देने के बाद आपको फिर से प्राइस के सेल को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद मल्टीपल साइन आपको देना होगा और उसके साथ ही आपको यहाँ पे 15% लिखना है। जस्ट एक बार एंटर कर देना है। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए प्राइस अमाउंट जो है वो यहाँ पे 15% इंक्रीज हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। तो ये देखिए इंक्रीज का प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं डिक्रीज का प्रोसेस को कैलकुलेट करके आपको दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पे आपको परसेंटेज डिक्रीज करना है 15% बेसिक प्राइस से। तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला लिखना होगा। फॉर्मूला में आपको लिखना है इक्वल, प्राइस के सेल को आपको सिलेक्ट करना है, मल्टीपल विथ 85%। 85 मतलब कि 100 माइनस 15। जस्ट एक बार आपको 85% लिखने के बाद एंटर करना है। एंटर करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो बेसिक प्राइस जो है वो यहाँ पे 15% डिक्रीज हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है।
अब मैं दोस्तों आपको दूसरा प्रोसेस यहाँ पे दिखाऊंगा। इसको डिलीट करके फिर से मैं फर्स्ट सेल में क्लिक करूंगा और यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है आपको इक्वल बेसिक प्राइस, मतलब कि प्राइस के सेल को सिलेक्ट करना है, माइनस साइन देना है आपको यहाँ पे क्योंकि आप यहाँ पे डिक्रीज कर रहे हैं। फिर आपको प्राइस के सेल को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद मल्टीपल विथ आपको करना है 15%। जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो प्राइस जो है वो यहाँ पे 15% डिक्रीज हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। तो ये देखिए इंक्रीज और डिक्रीज का टोटल कैलकुलेशन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे इनको सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊँगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको जाना है नंबर ग्रुप में। नंबर ग्रुप से आपको इंक्रीज डेसिमल बटन में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही इनका जो भी फ्रैक्शन अमाउंट है वो भी आपको यहाँ पे दिखाएगा। ये देखिए। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में किसी भी आइटम के प्राइस के परसेंटेज को इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.